हेलो एवरीवन, सब कोई को मेरी आवाज़ आ रही है कि नहीं आ रही है? जरा मेरे को एकदम बिंदास होके बता दीजिए। एज I said, सबसे पहला चीज़ तो आजकल गुड मॉर्निंग का यही हो गया हम लोग के लिए लाइफ में, सबसे पहले यही पूछते हैं, एम आई ऑडिबल और not, is my voice clear और नॉट, सब कुछ यही हम लोग पूछते रहते हैं। तो आज भी मैं वही चीज़ पूछ रहा हूँ, क्या मेरा आवाज़ आप लोग को एकदम क्लियरली सुनाई दे रहा है कि नहीं दे रहा है? यस नो लिख के मेरे को भेज दीजिए और फिर हम लोग उसके हिसाब से चालू कर देंगे। साक्षी खेतान आए हैं। साक्षी खेतान, आप अपना क्लास लिख के बताइए हमको, आपका कौन सा क्लास है, कौन सा बोर्ड है। साक्षी खेतान जी आप लिख के बताइए। आज का जो क्लास है, ये आज का जो क्लास है हम क्लैरिफाई कर देता है। सब कोई के लिए हेलो है, देखो सब कोई के लिए हेलो है, बहुत ही बड़ा सा हेलो है। आज का जो क्लास है ना, ये वाला क्लास जो है, ये क्लास 11 और 12 के लिए है। ये 12 के आईएससी के लिए है, 11 के सीबीएसई के लिए है और आईएससी स्टूडेंट भी 11 के कर सकते हैं, क्योंकि, क्योंकि ऑटोमेटिकली देखिए आप लोग ठीक से समझिएगा, 12 का आईएससी के लिए है और 11 का सीबीएसई के लिए है और 11 का आईएससी वाले लोग भी कर सकते हैं। उनके सिलेबस में 11 के आईएससी के सिलेबस में ये वाला पार्ट प्रॉपरली नहीं भी है, लेकिन अब देखिए साल एंड he होने वाला है, क्योंकि इस साल का तो पता नहीं है कैसे प्रॉपर चलेगा नहीं चलेगा, इसलिए उन लोग को ये सब चीज़ जानना बहुत ज़रूरी है। एजुकेशन, डिग्री, मार्क्स तो बहुत अच्छी बात है, बट उसके साथ नॉलेज होना उससे भी ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। These are very important, but the knowledge is the icing on the cake, and for the icing on the cake, चाहे आप लोग 11 से हो 12 से हो, ये सब क्लासेस ज़रूर करिए। आप लोग को सबको मेरा आवाज़ आ रहा है ठीक से? तो let's roll it, as they say, let's roll it. Without further ado, let's roll it. तो हम लोग ने रोल करना चालू कर दिया और क्लास चालू कर रहे हैं। आज का जो टॉपिक है वो है मार्केट, और मार्केट के अंदर लोग पढ़ेंगे oligopoly. रोली पोली की तरह होता है ये, मैं कई बार इसको रोली पोली बोल देता हूँ, oligopoly.
आज का जो टॉपिक है वो है oligopoly. Oligopoly, रोली पोली भी बोल सकते, रोली पोली तो नहीं बोल सकते, किसी स्टूडेंट ने रोली पोली लिख दिया था, मैं इतनी बार रोली पोली रोली पोली करता था। It is like oligopoly. ये मार्केट का एक टॉपिक चैप्टर है। चलिए, जिन्होंने पहले के क्लासेस नहीं अटेंड किए वो भी आज का क्लास आराम से अटेंड करते सकते हैं। चैट पे आप लोग प्लीज यस नो लिख दीजिए, क्या मेरा वॉइस क्लियर है कि नहीं है, एम आई ऑडिबल और नॉट। मैंने आप लोग को पहले ही बताया था कि चलिए, नेशनल इनकम ओवर नहीं हुआ है प्रीति सिंगल जी, वो भी अब होगा, आप चिंता मत करिए। हम लोग ने काफ़ी सारा ग्यारह बारह क्लासेस उसके की है। Will come back to it again, we will come back to it again. थोड़ा सा, थोड़ा सा हम लोग, नो नो तनीषा पेंगानी हम लोग ने ख़त्म नहीं किया है। We have come back to, we have change the topic a little bit. काफ़ी दिन हो गया था, हम लोग वापस जाएंगे उसके ऊपर, बट अभी हम लोग मार्केट का कर रहे हैं, मार्केट कर रहे हैं। मैंने एज I said, ये ट्वेल्व के आईएससी के लिए, इलेवन के लिए, सीबीएसई के लिए तो वही इलेवन के आईएससी स्टूडेंट्स और, और अदर सब्जेक्ट वाले और बोर्ड्स वाले लोग भी ये अटेंड कर सकते हैं, because ये नॉलेज है और नॉलेज कभी बेकार नहीं जाता है। चलिए, oligopoly. Oligopoly का मतलब होता है, सबसे पहला टर्म है oligopoly का फ्यू सेलर्स। पहले क्या लिख रहे हैं हम लोग? Oligopoly का मतलब होता है फ्यू सेलर्स। Oligopoly का मतलब क्या हुआ? Few sellers. कितने सेलर्स? फ्यू, थोड़े से, थोड़े से। Oligopoly का मतलब हो गया फ्यू सेलर्स, that is थोड़े से। मतलब बात को समझिएगा, नजाकत को ठीक से लीजिएगा। फ्यू का मतलब क्या होता है? थोड़े से, और कोई एग्जैक्ट नहीं होता है, फिर भी हम लोग लेते हैं दस से पंद्रह सेलर। क्या लेते हैं हम लोग? दस से पंद्रह सेलर लेके चलेंगे। फ्यू सेलर्स का मतलब हो गया दस से पंद्रह सेलर, दस से पंद्रह। ऐसा कौन सा इंडस्ट्री है जिसमें दस से पंद्रह सेलर होते हैं? लाओ लॉजिक लगाइए, लिखिएगा car manufacturer, car manufacturer, mobile manufacturer, mobile SIM provider, service provider, car manufacturer, mobile manufacturer, mobile SIM provider, और हम लोग टीवी का भी ले सकते हैं, फ्रिज का भी ले सकते हैं। oligopoly के बहुत एग्जाम्पल हो सकते हैं। एग्जाम्पल पढ़ोगे तब मजा आएगा पढ़ने में, एकदम लॉजिक है। बहुत अद्भुत अद्भुत स्टोरी बताएँगे आप लोग को इसके अंदर। Car manufacturer, motor, motor that is mobile manufacturer, फिर mobile SIM provider, TV, fridge, white goods producer. White goods जिसको बोलते हैं वाइट गुड्स। वाइट गुड्स किसको बोलते हैं? वाइट गुड्स बोलते हैं टीवी, फ्रिज, रेडियो, जो सामान हम लोग का ड्यूरेबल गुड्स जो हम लोग अपने घरों पे लगाते हैं नॉर्मली। आप देखिएगा ठीक से, वेरी प्रॉपरली अंडरस्टैंड करिए। मैंने आपको क्या कराया? oligopoly. oligopoly का मतलब कितना सेलर्स, फ्यू सेलर्स, कोई हार्ड एंड फास्ट नहीं होता है, तब भी हम लेता है 10 से 15। हम लोग एग्जाम्पल लेते हैं कार। कार मैन्युफैक्चरर कितने हैं आप लोग बताइए, जल्दी जल्दी बताइए, कुछ कार मैन्युफैक्चरर्स के नाम बताइए, कुछ इंडिया के कार मैन्युफैक्चरर्स के नाम बताइए, जल्दी जल्दी बताइए, वेट कर रहा हूं आप लोग के आंसर का। फ्यू कार मैन्युफैक्चरर्स के एग्जाम्पल बताइए। कार मैन्युफैक्चरर कौन कौन से हो सकते हैं? कार मैन्युफैक्चरर्स, मैं गूगल तो ऐसे कर रहा हूं जैसे मेरे को पता ही नहीं है और आप लोग मेरे से पढ़ने आए हैं। Car manufacturers India, Honda, very nice, Tata, Mahindra, Volkswagen. अरे मारुति को कैसे भूल गए यार, मारुति को तो याद रखो, मेरे डैड की मारुति वाली मारुति है यार। अपन लोग को सबसे बड़ा मारुति तो सबसे बड़ा है। We have to remember Maruti. Maruti Suzuki जो होती है अपनी गाड़ी, देखिए Maruti Suzuki, car manufacturers, Hyundai, Mahindra and Mahindra, top car manufacturers. देखिए आप लोग को बड़ी बड़ी गाड़ी का याद आया, मारुति की याद ही नहीं आई। जो टॉप बड़े बड़े मैन्युफैक्चरर्स हैं उसमें देखिए सबसे बड़ा नाम किसका है, ध्यान दीजिएगा, एकदम ध्यान दीजिएगा। मारुति के पास मोर देन 50% शेयर है, हर दो में से एक गाड़ी मारुति का बिकता है। Maruti, Hyundai, Mahindra, Tata, Honda, Toyota, Renault, Ford, Nissan, Volkswagen. और आप देखिए कितना कितना गाड़ी बेचता है, कोई कंपैरिजन ही नहीं है दूसरे के अलावा। Maruti is the undisputed leader, Maruti is the undisputed leader in this segment. Undisputed मतलब कोई उसके अगल बगल में भी नहीं जाता है, इतना बड़ा है। चलिए, तो हम लोग ने क्या देखा, हम लोग ने बताया तो कार मैन्युफैक्चर देखा जाए, गिनती में देखा जाए 10 ही है, देखिए 10 ही है। तो मैंने क्या कहा, oligopoly का सबसे बड़ा क्या फीचर है? फ्यू सेलर्स, 10 से 15, एग्जैक्ट नहीं होता है, लेकिन कोइंसिडेंटली देखिए गाड़ी के 10 ही निकले यहाँ पे, और भी एक दो छोटे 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 होंगे, पर हम लोग इसी को गिन रहे हैं। अब देखिए मोबाइल सर्विस प्रोवाइडर, मतलब जिसका सिम खरीदते हैं, अब तो बहुत कम हो गए हैं। पहले कौन होता था? एयरटेल, आइडिया, फिर जियो तो अभी आया 2016 में, एयरटेल, आइडिया, वर्जिन मोबाइल, फिर और क्या क्या था, अ, और क्या क्या बता सकते हो? हम लोग इसके बारे में भी देखना चाहेंगे। मोबाइल इंडिया में कितने मोबाइल सर्विस प्रोवाइडर्स थे? How many mobile service provider there? Mobile, जल्दी जल्दी आंसर देके बताइए, मैं तो गूगल कर ही रहा हूँ। Mobile service providers, service providers in India, mobile service providers in India, कितने जन का हम लोग लेते हैं सर्विस प्रोवाइडर्स इन इंडिया? आप तो देखिए मोटा भाई आने के बाद, मोटा भाई आने के बाद तो अब कोई बचा ही नहीं है। ये देखिए जियो, एयरटेल, वोडाफोन आइडिया, बीएसएनएल, अब तो कितने आदमी थे? चार सरदार, ओनली चार, सिर्फ चार। इतनी नाइंसाफी। पहले ज़्यादा हुआ करते थे, पहले बहुत ज़्यादा हुआ करते थे। List of set for mobile companies in India, history देखोगे तो हिल जाओगे। आप लोग छोटे थे, जब तक आप लोग बड़े हो रहे थे तब तक एक एक करके सबको उसने खा गया, सब कोई को। देखिए first mobile service was launched in 1995। 1995 में इंडिया का फर्स्ट मोबाइल लॉन्च हुआ था। उसके बाद तो जो उसने किया धमाल, Mukesh Ambani, what a player, what a player, उसने एक एक करके सबको उड़ा दिया। 10-20 हुआ करते थे, अब कोई नहीं बचा वहाँ पे। देखिए इतने सारे मैन्युफैक्चरर्स का नाम हुआ करता था और वो सब खत्म हो गए। लेकिन अभी कि पहले 10-12 होते थे, धीरे धीरे करके सब खत्म हो गए। आज देखा जाए जियो है, वोडाफोन आइडिया है, एयरटेल है, ये तीन है, और एक तो अपना बेचारा बीएसएनएल भी है जो करता लड़ता तो है बट शायद ही कोई उसको यूज़ करता होगा बीएसएनएल को। तो चलिए हम लोग ने क्या कहा, oligopoly का मतलब कितने सेलर्स हुए? oligopoly का मतलब हुआ फ्यू सेलर्स, 10 से 15। एग्जाम्पल के बिना नहीं पढ़ना है। अब देखिए आप लोगों को टीवी लेना है, टीवी लेना है 10-15 कंपनीज का ही मैक्सिमम होगा। हम लोग को एसी लेना है, घूम फिर के वही ब्रांड्स का नाम याद आता है जो हम लोग को। टीवी लेना है, चाइनीज कंपनी थोड़ी ज़्यादा हो गए हैं, उन लोग को हम लोग बाहर फेंक देंगे, वो अलग बात है। सो मोबाइल, तो हम लोग जो एग्जाम्पल लेंगे oligopoly का वो है mobile service provider. Mobile service provider, जैसे मैंने कहा पहले 10 हुआ करते थे, पहले टाटा भी हुआ करता था, फिर बहुत सारे होते थे पहले, वर्जिन, टाटा, मोदी, हच, अलग अलग नाम हुआ करते थे, बट अब ऑल टोटल में चार ही है। तो oligopoly का पहला फीचर लिखिए, features of oligopoly. Features of oligopoly एकदम मजे में करेंगे, एकदम मजे में। बहुत स्कूल्स में हो चुका होगा, लेकिन और एकदम मत ध्यान रखिएगा, एकदम मत चिंता मत करिएगा, तो एकदम अपन लोग क्लियर कर लेंगे, समझ लेंगे। oligopoly का पहला फीचर है इंटरडिपेंडेंस। क्या है? इंटरडिपेंडेंस। oligopoly का मतलब फ्यू सेलर्स, और एग्जाम्पल अपने माथा में एक ही लेके चलना है, और कार भी ले सकते हैं, लेकिन हम लोग लेके चलेंगे mobile service providers, Jio, Vodafone, Airtel और बेचारा बीएसएनएल। चलिए अब इंटरडिपेंडेंस। चलिए, जियो सबका बाप है, केतन बोल रहा है, ऑलमोस्ट सही बोल रहे हो। गुरु बोल सकते हैं, बाप अच्छा वर्ड नहीं लगता है, गुरु बोलिए। चलिए इंटरडिपेंडेंस, पहला फीचर oligopoly का है इंटरडिपेंडेंस। देखिए कितने हैं, चार ही है ना। अगर चार ही कंपनी है, क्या सब कोई एक दूसरा का ध्यान रख सकते हैं? एक दूसरे का ध्यान का मतलब हो गया क्या सब कोई एक दूसरा का नजर रखते हैं? हाँ, इंटरडिपेंडेंस। जियो ने नया स्कीम लॉन्च किया, वोडाफोन इमीडिएटली उसको करेगा, फिर उसको एयरटेल भी करेगा, उसको बीएसएनएल भी करेगा। क्या अगर हजार सेलर होते, थाउजेंड सेलर होते, थाउजेंड तरह के ब्रांड होते, थाउजेंड तरह के, क्या सबको एक दूसरा को देख सकते थे, ट्रैक कर सकते थे? नहीं कर सकते थे। यहाँ पे कितने होते हैं मैक्सिमम? दस से पंद्रह। हम लोग बात करें चार, चार, तो अगर चार है तो क्या एक दूसरा को हम लोग ध्यान रखते हैं? हाँ, जियो ये देखता है वोडाफोन क्या कर रहा है, आइडिया क्या कर रहा है, एयरटेल क्या कर रहा है, बीएसएनएल क्या कर रहा है। एयरटेल ध्यान रखता है जियो क्या कर रहा है, वोडाफोन क्या कर रहा है, बीएसएनएल क्या कर रहा है। वोडाफोन ये ध्यान रखता है कि वो ये क्या करता है, ये क्या करता है, ये क्या करता है। इंटरडिपेंडेंस मतलब क्या हो गया? ईच कंपनी, लिख लीजिए, each company keeps track of its competitor. Each company keep track of its competitor Each company keeps track of its competitor because, because any action taken by one, any action taken by one will be, each company keeps track of its competitor because any action taken by one will be retaliated. Any action taken by one will be retaliated by the others. हम लोग क्या पढ़ने जा रहे हैं? Each company keep track of its competitor because any action taken by one will be retaliated by the others. Meaning समझिए, एकदम लॉजिक से समझिएगा। अगर जियो ने कोई नया स्कीम लॉन्च किया, वोडाफोन को भी लॉन्च करना पड़ेगा, आइडिया को भी कर, वोडाफोन आइडिया तो एक ही हो गया, एयरटेल को भी करना पड़ेगा, बीएसएनएल को भी करना पड़ेगा। इंटरडिपेंडेंस है, सब एक दूसरा से कनेक्टेड है, सब एक दूसरा से कनेक्टेड है। अगर इसने नया स्कीम लॉन्च, सपोज सबका स्कीम था सात सौ रुपये का, सात सौ रुपये का स्कीम था तीन महीने का, जैसे ये एक्ट करेगा ना, सपोज इसने छह सौ कर दिया, तो इन सबको भी क्या करना पड़ेगा, छह सौ करना पड़ेगा। याद करिए जियो के पहले क्या होता था, मोस्ट प्रॉब्ली फिफ्थ सितंबर 2016 को जियो लॉन्च हुआ था। जिस दिन ये लॉन्च हुआ, what a player, what a player. जिस दिन फिफ्थ सितंबर 2016 को ये लॉन्च हुआ, पूरा इंडिया का इंडस्ट्री घूम गया। उससे पहले की दुनिया याद करिए, उससे पहले क्या होता था। देखिए oligopoly हम लोग के लिए सबसे इंपॉर्टेंट है पढ़ना, क्योंकि उसके बारे में हम एक तो चीज़ बताएगा अभी आप लोग को, तो आप लोग को बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग लगेगा ये समझने में। बहुत ध्यान से समझिएगा जो भी हम बताने जा रहा है, बहुत ज़्यादा। फिफ्थ सितंबर से पहले क्या होता, 2016 से पहले क्या होता था कि हम लोग को याद करिए क्या होता था, एयरटेल अलग था, वोडाफोन अलग था, आइडिया अलग था, टाटा अलग था, बीएसएनएल अलग था। क्या होता था, 251 का रिचार्ज कराना पड़ता था, वन जीबी मिलता था, और 28 दिन तक, 28 दिन के लिए 251 का रिचार्ज कराओ, वन जीबी मिलता था। आप देखिए सबका एक ही स्कीम था, 251, 251, 251, 251, 30 पैसा पर मिनट, ये सब करने का स्कीम था। याद करिए आप लोग, अगर याद है बचपन में आप लोग उस टाइम यूज करते थे, रिचार्ज तो कोई कराता ही नहीं था, कोई रिचार्ज कराता ही नहीं था यार, सब कोई डरते थे, अरे यार 251 लगेगा। बच्चा लोग तो इलेवन ट्वेल्व के स्टूडेंट लोग को तो अलाउड ही नहीं था कि वन जीबी तो खत्म हो जाता था वीडियो वीडियो में। लेकिन जियो ने आया और उसने बोला I will make tariff cheaper than a post card. उसने बोला I will make tariff cheaper than a post card. उसने कहा आपसे आपको पैसे देने ही नहीं पड़ेंगे बात करने के। उसने बोला 251 का जो वन जीबी मिलता था पर मंथ, अब आपको 251 रिचार्ज कराइए, आपको वन जीबी पर डे मिलेगा। बल्ले बल्ले, क्या लाइफ हो गया उसके बाद से हम लोग का। उसके प-, हम आपको बताते हैं 2016, ये देखिए 2016 के पहले और उसके बाद, ये 2016 में जब लॉन्च हुआ, before Jio and after Jio. आप लोग को ये पता है बिफोर जियो क्या होता था। बिफोर जियो क्या होता था? बिफोर जियो होता था 251 में वन जी बी थर्टी डेज में ट्वेंटी डेज में मिलता था। हम लोग बहुत या तो रिचार्ज कराते नहीं थे, बहुत कंजूसी से अपना डेटा यूज़ करते थे, कोई रिचार्ज भी कराता था तो। म-, हम पहले क्या होता था, हमको आपको बता रहा है, मेरे स्टूडेंट लोग आते थे, बोलते थे सर टीवी में एक बार मैच स्कोर बता दीजिए, स्कोर क्या चल रहा है उसके बाद, अ, क्योंकि उनके पास फ़ोन हुआ करते थे कि डेटा कौन यूज़ करेगा, वन जी बी पूरा महीना के लिए यूज़ करना पड़ता था। अब तो हम क्या देखता है, उनको हम इकोनॉमिक्स और अकाउंट्स का स्टूडेंट लोग को सम दे रखा है और उन लोग क्या कर रहे हैं, बगल में हॉट स्टार लगा के मूवी देख रहे हैं, वो, वो लाइव टेलीकास्ट देख रहे हैं। हम लोग ओ तेरी, ये तो वैल्यू खत्म हो गया। 2016 के पहले हम लोग तो वीडियो वीडियो बहुत कम देखते थे, आजकल तो क्या हो गया है, एंटरटेनमेंट एंटरटेनमेंट एंटरटेनमेंट। आप लोग को पता है 2016 में जब से जियो लॉन्च हुआ था, उसके पहले क्या होता था ना, कोई उससे पहले क्या होता था कि आदमी लोग बहुत कंजूसी से यूज़ करते थे, लेकिन अब क्या हो गया 2016 के आफ्टर क्या हो गया, अब तो अपनी सेल्फी खींच के उसको अपलोड करने का तो एडिक्शन तो भी समझ में आता है, अपनी सेल्फी खींच के उसको अपलोड करने का एडिक्शन तो भी समझ में आता है। कोई रेस्टोरेंट कैफे होटल में बैठे हैं, फूड सर्व हुआ और अलग-अलग एंगल से उसका फोटो खींच के लगा दो और उसको स्नैप स्टोरी बना दो, इंस्टाग्राम दो और यमी कैप्शन डाल दो, और फिर दूसरा तीसरा चौथा आदमी लोग चालू हो जाएगा, अरे मेरे को क्यों नहीं लेके गया, मेरे को भी ले जाती, वहाँ का खाना अच्छा नहीं है। तड़ातड़ चालू। 2016 के पहले नहीं करते थे आदमी, उसके बाद सब तड़ातड़ डालने लग गए फोटो का, और फिर वो फिल्टर यूज करने लग गए, कुत्ता बिल्ली का फिल्टर, वीडियो, गाड़ी में बैठे हैं, गाना कोई टच कर गया अपना हार्ट को, इमीडिएटली वो गाना अपलोड कर दिया और बोला I love 94.4 FM। सब के सब चालू हो गए, सब के सब चालू हो गए। अब लेकिन सब फ्री हो गया। तो पॉइंट ये है, oligopoly के अंदर मैं जो स्टोरी बता रहा हूँ, इसमें जियो का एंट्री के बाद बहुत बड़ा धमाल हुआ। बहुत ध्यान से समझिएगा जो अभी हम बताने जा रहे हैं आप लोग को। Oligopoly का क्या था? इंटरडिपेंडेंस। That means इंटरडिपेंडेंस मतलब हर कंपनी एक दूसरा का ट्रैकिंग रखता है। अगर क्यों ट्रैकिंग रखता है? क्योंकि कम है, क्योंकि any action taken by one will be retaliated. जैसे ही जियो ने रेट, रेट कम किया, वोडाफोन आइडिया सबको एक साथ रेट कम करना पड़ा। सेकेंड पॉइंट, सेकेंड पॉइंट जो हम लोग को वो करना है, सेकेंड पॉइंट जो हम लोग को ज-, अ, oligopoly का जानना है, that is barriers to entry. Barriers to entry. Second point जो है वो है barriers to entry. Second point जो करना है वो है बैरियर्स टू एंट्री। Oligopoly का फीचर के अंदर आप लोग एकदम अर्थात अग्रवाल सिन्हल पूछ रहे क्लास 11 का टाइमिंग, आप लोग ये unacademy का चालू, चैनल को फॉलो करते रहिए। उसके अंदर आप लोग को सार एवरी डे पूरा आपको लिस्ट आएगा, सारे क्लासेस unacademy आपको वेरी वेरी अफोर्डेबल रेट पे कराता है। इसलिए हमने भी ज्वाइन किया है और आप लोग भी करिए इसको ठीक से, सब वेट करिए, सब आपको इस, अ, यूट्यूब चैनल पे सामने दिखते जाएगा। सेकेंड पॉइंट है बैरियर्स टू एंट्री। इसमें कितने जन होते हैं, कितने oligopoly में कितने सेलर्स होते हैं? फ्यू सेलर्स। ज़्यादा सेलर होते हैं कि नहीं होते हैं? ज़्यादा सेलर नहीं होते। क्यों नहीं होते? क्योंकि यहाँ पे बैरियर है, कोई चाह के भी अंदर नहीं आ सकता है। जा तो सकता है कोई, यहाँ आना बहुत मुश्किल है। पहले यहाँ पे कितने आदमी थे? 10 थे। वोडाफोन, एयरटेल, आइडिया, टाटा, वर्जिन और भी प-, चार पाँच सात तीन चार थे, यूनिकॉर्न था, ये सब था, थे। लेकिन यहाँ पे नया आदमी, क्या बताया मैंने आप लोग को पॉइंट, बैरियर्स टू एंट्री। नया आदमी इस बिजनेस में आना पॉसिबल ही नहीं है। इसीलिए मैंने कहा जियो जो एंट्री किया, ये बहुत रेयर होता है कि oligopoly में एक कंपनी आके धमाल मचा दे, धमाल मचा दे, ये बहुत रेयरली होता है। नॉर्मली इस इंडस्ट्री में ज़्यादा आदमी अंदर नहीं आ सकते हैं। देयर आर बैरियर, बैरियर मतलब रुकावट है, बोझ आगे में रास्ता बंद है, उन लोग को अंदर आने का, नहीं आ सकते हैं। क्यों नहीं आ सकते हम लोग समझते हैं। सेकेंड पॉइंट oligopoly क्या है? Barriers to entry. There are few sellers in the industry, there are few sellers in the industry because of barriers to entry. What are the barriers? Number one, there are few sellers in the industry because of barriers to entry. क्या बैरियर है? सबसे पहला बैरियर क्या है? सबसे बड़ा बैरियर है, बहुत इंपॉर्टेंट जो बैरियर्स टू एंट्री में सबसे बड़ा बैरियर है ह्यूज कैपिटल। ह्यूज कैपिटल, कौन लगाएगा इतना रुपया? आप सोचो, एक तो हम लोग कार का लेते, चलिए कार का लेते पहले, ह्यूज कैपिटल, कार मैन्युफैक्चरर। अब एक बात बताइए, हम बहुत मेहनत करके मारुति जैसा एक तो गाड़ी बना लिया, हम अपना बहुत बड़ा एक ठो फैक्ट्री बैठाया, मारुति का गाड़ी बना भी लिया, मारुति जैसा बढ़िया स्लीक सिम गाड़ी बना लिया। लेकिन एक बात बताइए, हम जो मारुति का गाड़ी बनाया, चलाया, हम इंडस्ट्री में एडवर्टीजमेंट किया कि I am another new, हम अपना नया, मेरा जो, मेरा जो बहुत फेवरेट वर्ड है वो है बहुत खुश, बहुत खुश हो जाओ, बहुत खुश, बहुत खुश। हम एक तो गाड़ी लॉन्च किया जिसका नाम रखा बहुत खुश। अब बताइए क्या होगा, हम लॉन्च तो कर दिया, गाड़ी बना भी लिया, टेक्नोलॉजी भी ले आया बाहर से, और बहुत कुछ इंडस्ट्री, बहुत कुछ करके तो गाड़ी मैंने बताया था। ये आप लोग को देखने में क्या लग रहा है, ये एक तो छोटा सा गाड़ी है, देखिए एकदम हेडलाइट भी लगा हुआ है सामने और एकदम यहाँ पे शीशा भी दिख रहा है। तो ये गाड़ी मैंने बना लिया, इसका नाम दे दिया मैंने क्या, बहुत खुश गाड़ी लॉन्च कर दिया। अब देखिए हम लॉन्च तो कर देगा, लेकिन क्या मारुति जैसा चप्पा चप्पा इंडिया में सर्विस स्टेशन खोल पाएगा, शोरूम खोल पाएगा? आज मारुति का हर जगह शोरूम है, सर्विस स्टेशन है, ऑफिसेज है, स्पेयर पार्ट्स का दुकान है। क्या हम खोल पाएगा? नहीं खोल पाएगा। इतना रुपया कैसे लगेगा हमको, कहाँ से मिलेगा इतना रुपया, हम लाएगा कहाँ से? अब जैसे मैं एक और सोचता है, हम क्या किया, एक तो छोटा सा सिम लॉन्च कर दिया। वाह बेटा वाह, हम सिम लॉन्च कर दिया। ये क्या है, एक तो सिम है। मैंने एक तो छोटा सा सिम लॉन्च कर दिया। मैंने एयरटेल, वोडाफोन, आइडिया की तरह मैंने अपना एक तो नया सर्विस प्रोवाइडर किया, उन नाम रखा बहुत खुश मोबाइल्स। फ़ोन नहीं लॉन्च किया मैंने, सिम लॉन्च किया। सिम, सिम मतलब हो गया अगर आप लोग को कनेक्शन चाहिए तो मेरा कनेक्शन है। जैसे आप लोग जियो का कनेक्शन लेते हो, आपको मेरा कनेक्शन लेना पड़ेगा। तो कौन सा मैंने लॉन्च किया, बहुत खुश लॉन्च किया। क्या नाम किया, बहुत खुश। अब क्या होगा, कौन खरीदेगा भाई मेरा? कोई नहीं खरीदेगा। हम स्टूडेंट लोग को, आप लोग को थोड़ा ब्लैकमेल करेगा, अरे मेरा फ़ोन लो, मेरा फ़ोन, मेरा सिम खरीदो, मेरा, मेरा सिम खरीदो, मेरा सिम खरीदोगे तभी काम चलेगा, नहीं तो हम पढ़ाएगा नहीं तुम लोग को। तुम लोग मेरा सिम लो भी लोगे, हमको इतना सारा टावर कहाँ बैठा पाएगा हम? पूरा इंडिया में टावर, पूरा इंडस्ट्री इंडिया में हर दुकान दुकान पे रिचार्ज का फैसिलिटी, हर जगह जगह सारा मेरा सर्विस स्टेशन, क्या ये पॉसिबल है मेरे लिए? नहीं पॉसिबल है। तो हम चाह के भी क्या मोबाइल सर्विस का प्रोवाइडर बन सकता है? नहीं। क्या हम चाह के भी अपना बहुत कुछ गाड़ी लॉन्च कर सकता है? नहीं। इतना रुपया कहाँ से मिलेगा? जियो एक तो अलग बात है। इसीलिए मैंने कहा oligopoly जो हम लोग पढ़ रहे हैं ये बहुत अच्छे से पढ़िए जियो वाला, क्योंकि ये आपको ये दिखाता है कि oligopoly में नया आदमी नहीं आ सकता है, बट जियो ने सारा बैरियर को तोड़ करके एंट्री किया। क्या रोकता है नया आदमी को एंटर आने से? पहला है ह्यूज कैपिटल। बोलते हैं जियो का, लिख लीजिए, शायद मैंने कहीं पढ़ा सा, पढ़ा था, डेढ़ से दो लाख करोड़ का इन्वेस्टमेंट लगा, डेढ़ से दो लाख करोड़ का इन्वेस्टमेंट लगा तब जाके। भूमिका मल्लिक आपने आए हैं, गुड इवनिंग है, थोड़ा लेट हो गया, कोई बात नहीं, आप क्लास करिए, आपको बहुत अलग अलग चीज़ पता चलेगा। ह्यूज कैपिटल हुआ, डेढ़ से दो लाख करोड़ रुपया लगा जियो लॉन्च करने में। कौन सा इंडस्ट्री होगा, कौन सा बड़ा इतना मुकेश अंबानी, मोटा भाई, what a player के अलावा और कौन हो सकता है जो इतना रुपया लगाएगा? तो नॉर्मली इतना रुपया होता नहीं है, इसलिए ये नया बिजनेस में कोई आ नहीं सकता। हम लोग सेकेंड पॉइंट क्या पढ़ रहे हैं? ह्यूज कैपिटल, नहीं सॉरी, सेकेंड पॉइंट हम लोग ने क्या पढ़ा? Barriers to entry. Barriers to entry मतलब नया आदमी बिजनेस में नहीं आ सकता है। क्या रोकता है इसको आने से? Number one huge capital, number two long gestation, long gestation. और एक क्या चीज रोकता है? Long gestation. Gestation का मतलब होता है आप क्या आज आप कोई भी बिजनेस चालू करोगे, क्या पहला दिन से प्रॉफिट हो जाता है? नहीं, पहला दिन से प्रॉफिट नहीं होता है। जब बिजनेस में कोई आता है तो उसके कई महीनों बाद या सालों बाद प्रॉफिट चालू होता है। शुरू में तो बहुत रुपया इन्वेस्ट करना पड़ता है। लॉन्ग जेस्टेशन, आपको पता है जियो का बोलते हैं 2010 में, 2010 में जियो ने लाइसेंस लिया था, लॉन्च किया 2016 में, और एक्चुअल प्रॉफिट उसको प्रॉपरली अभी तक चालू नहीं हुआ है। आप सोचिए, आप एक ऐसा बिजनेस चालू करेंगे जहां लाइसेंस मिलेगा 2010 में, लॉन्च होगा 2016 में, और कब जाके 2-4 साल बाद प्रॉफिट होगा। मतलब 10-10 साल लग जा रहे हैं आपको बिजनेस में काम करने के लिए। काम कर चालू करने के बाद आपको 10-10 साल लग रहे हैं, 10-10 साल। तो ऐसा बिजनेस आप करना चालू करेंगे क्या?
आप ऐसा बिजनेस चाहोगे, अरे कौन इतना साल वेट करेगा, ये तो एक ही जन कर सकता है, अपना मुकेश अंबानी। ह्यूज कैपिटल उसी के पास है, लॉन्ग जेस्टेशन वही सह सकता है। इसीलिए नहीं तो, इसीलिए मैंने कहा कि oligopoly में नया आदमी एंटर करना ऑलमोस्ट इम्पॉसिबल है। ये हम लोग बहुत लकी है कि oligopoly के अंदर हम लोग ने जियो जैसा मैसिव डिसरप्टर अपने सामने देखा है। और तीसरा बैरियर्स टू एंट्री हो सकता है लिमिटेड रिसोर्सेज। लिमिटेड रिसोर्सेज क्या लिख सकते हैं, और भी बहुत हो सकता है, हम लोग तीन कर रहे हैं, ह्यूज कैपिटल, लॉन्ग जेस्टेशन और क्या लिमिटेड रिसोर्सेज। लॉन्ग जेस्टेशन और क्या लिमिटेड रिसोर्सेज। लिमिटेड रिसोर्सेज का मतलब क्या हो गया, देखिए अब मोबाइल लॉन्च करना है, उसके लिए टावर चाहिए। अब कितना जगह टावर बिठाएंगे भाई, ऑलरेडी सब जगह तो टावर बैठ चुका है, ऑलरेडी सब जगह एयरटेल, वोडाफोन, आइडिया, आरकॉम ने अपना अपना टावर लगा दिया है। अगर हम वापस हम नया अपना लॉन्च किया, बहुत खुश मोबाइल लॉन्च किया, अब हमको भी तो ज़्यादा के कहीं पे लॉन्च कर, लगाना पड़ेगा ना, अब जगह ही नहीं है। इसी तरह से पेट्रोल पंप है, ऑलरेडी प्राइम एरिया में पेट्रोल पंप सबको यूज़ कर चुके हैं, एरिया सब पेट्रोल वाले लोग ले चुके हैं, आईओसी, बीपीसीएल, एचपीसीएल। अब हम अगर कोई पेट्रोल पंप, पेट्रोल का इंडस्ट्री बिठाने भी जाएगा, जो डिलीवरी वाला पेट्रोल हम लोग को रिटेल वाला, हमको जगह ही नहीं मिलेगा प्राइम पे। और भी हो सकता है लिमिटेड रॉ मटेरियल रिसोर्सेज, मतलब जगह ही नहीं मिलेगा वो सब करने के लिए, या ऐसा रॉ मटेरियल होगा जो बहुत कम जनों के पास होगा। तो मेरा बात सुनिएगा, oligopoly का मैंने क्या बताया, फ्यू सेलर्स, कितने, 10 से 15, कोई हार्ड एंड फास्ट नहीं है, फिर भी मैं लिख रहा हूँ 10 से 15। एग्जाम्पल बहुत सारे हो सकते हैं वाइट गुड्स वाले, हम लोग लेके चलेंगे मोबाइल सर्विस प्रोवाइडर। इसका फीचर्स मैंने क्या बताया, इंटरडिपेंडेंस, क्योंकि 4 5 7 10 ही है तो सब कोई एक दूसरा का ट्रैकिंग रखते हैं। Any action taken by one will be retaliated by the others. Maruti ने अपना गाड़ी का दाम कम किया है तो दूसरे वाले लोग को भी अपना गाड़ी का दाम कम करना पड़ेगा, क्योंकि अगर जीना है तो ये कॉम्पिटिटिव बाजार है और इसमें ऐसे नहीं जी पाओगे, उनके साथ ही रह के जी पाओगे, नहीं तो पॉसिबल नहीं है जीना। आप देखिए इसके बाद सेकेंड मैंने क्या बताया, there are what barriers to entry. Barriers to entry मतलब क्या नया आदमी लोग इजीली आ सकता है? आना चाहे तो आ सकता है, लेकिन सिर्फ मोटा भाई मुकेश अंबानी है जो आप आया, नहीं तो इस इंडस्ट्री में आप ही देखो ना, गाड़ी का, गाड़ी का लास्ट बड़ा कंपनी आप सोच भी नहीं सकते कोई आया होगा इंडिया में। वही जो पुराना चल रहा है चल रहा है, कोई जा तो सकता है लेकिन आ नहीं सकता है, आ नहीं सकता है, आना बहुत मुश्किल है। इसी तरह देखिए अभी हम लोग ने देखा कल परसों से बहुत एक तो न्यूज़ चल रहा है सब जगह, Harley Davidson to exit India. देखिए ये देखिए मोटर बाइक आपने सुना होगा हार्ली डेविडसन का, एक मिनट रुकिए, ये देखिए, देखिए उसका न्यूज़ देखिए, हार्ली डेविडसन का न्यूज़ देखिए, उसमें क्या आया हुआ है ना, देखिए nine reasons, nine reasons why Harley failed in India after Harley Davidson exit. Exit देखिए ये दो दिन पहले का है, हाँ, क्योंकि मोटर बाइक है वो छोड़ के चला जा रहा है, वो बोल रहा है, बोला हमको अब नहीं काम करेगा। देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है Harley Davidson dealer seek protection after exit announcement. तो क्यों छोड़ के जा रहा है? क्योंकि कंपटीशन करना आसान नहीं है। बाइक खरीदना है, वही बजाज का है, वही होंडा का है, वही हीरो का है, वही टीवीएस का है, वही पाँच सात से ही लेना पड़ेगा, एग्जिट कर सकता है। बहुत रेयर होता है, बहुत रेयर। तनीषा बेंगानी ने कहा है बैरियर्स टू एंट्री में पेटेंट इसका हो सकता है, बहुत सही आंसर दिया, पेटेंट जरूर हो सकता है और बहुत सारे हो सकते हैं, बहुत सारे हो सकते हैं रीजन, मैंने आपको कुछ एक कराया। आप देखिए अभी और, तो मैंने क्या कहा, बैरियर्स टू एंट्री है, आना पॉसिबल है, आना पॉसिबल नहीं है, जाना पॉसिबल है। अभी एक गाड़ी ने भी थोड़ा दिन पहले, हफ्ता भर पहले, आप लोग मेरे को बताइएगा, एक बहुत बड़ी कंपनी है गाड़ी की, कार की, बाइक का तो मैंने बता दिया, एक तो गाड़ी की भी कंपनी है जो इंडिया को छोड़ के जा रही है। आप लोग मेरे को गूगल करके बताइएगा कि कौन सा गाड़ी का कंपनी बोल रहा है हम बंद करके जा रहे हैं यहाँ से। तीसरा feature, group behaviour. Group behaviour, group behaviour, मैंने पहला क्या बताया, इंटरडिपेंडेंस, उसके बाद है ग्रुप बिहेवियर। ग्रुप बिहेवियर का मतलब होता है जो आप लोग नॉर्मली आप लोग इंटरडिपेंडेंस जैसा ही है, ग्रुप बिहेवियर का मतलब हिंदी में बोले तो भेड़ चाल, भेड़ चाल। ग्रुप बिहेवियर मतलब भेड़ चाल। भेड़ चाल मतलब क्या, एक अगर ये करेगा तो दूसरे को, तीसरे को, चौथे को वो सेम चीज करना पड़ेगा। भेड़ चाल मतलब हो गया to protect its market share, to protect its market share, to protect its market share, लिखिए, क्या बताया हम लोग ने? भेड़ चाल बताया क्या? ग्रुप बिहेवियर। ग्रुप भेड़ चाल क्या है? भेड़ लोग के बारे में आप लोग को पता होगा। अगर बोलते हैं भेड़, अगर आप लोगों ने देखा होगा मूवीज में या, अ, उसमें देखिएगा, आप लोग गूगल में दिखेगा, सारे भेड़ एक साथ रहते हैं, सारे भेड़ बकरी एक साथ रहते हैं। एक भी अगर भेड़ अपना ट्रैक चेंज करके जाता है ना, तो सब उसी के साथ हो जाते हैं, या तो वापस हो जाता है, सब आते हैं। मतलब they move in group, they are move in flocks, एक साथ चलते हैं। तो इन लोग भी एक साथ चलते हैं, सारे oligopoly के जो कंपनीज है एक साथ चलते हैं। मतलब company A B C D E F G सब मोर और लेस एक ही साथ चलेंगे। To protect its market share, वही बात वही बात है, to protect its market share each company keeps a close track of its competitor and follows their action. जितनी कंपनीज लोग हैं सबको एक दूसरे को ट्रैक करते हैं। Each company keeps a close track of its competitor and follows their action, and follows their action. भेड़, भेड़ चाल का मतलब ग्रुप बिहेवियर। एक अगर, एक अगर इधर जा रहा है तो सब उधर जाने लग जाएंगे, एक अगर ऐड ज़्यादा बढ़ा देगा दूसरा ये ऐड बढ़ा देंगे, एक अगर रे-, रेट कम करेगा तो दूसरा भी कम कर देंगे। तो ग्रुप बिहेवियर, भेड़ चाल का मतलब होता है कि each company keeps a close track to protect its market share, each company keeps track of its competitor and, and to protect itself, वो अपने आप को कंपटीशन में to keep track of its competitor because they have to take action which has been taken by the competitor. तो अपन लोग का क्या मतलब हुआ? थर्ड वाला पॉइंट हम लोग ने क्या लिखा? थर्ड वाला पॉइंट हम लोग ने लिखा कि क्या लिखा हम लोग ने? थर्ड पॉइंट पॉइंट लिखा group behaviour, to protect its market share each company keeps track of its competitor and follows their action, and follows their क्या? एक्शन। अब मैं आपको बताता हूं, देखिए इसके अंदर बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। और फोर्थ पॉइंट लिखिए तो आपको और क्लैरिटी होगा। फोर्थ पॉइंट है, इस इंडस्ट्री में एक तो बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, नॉन प्राइस कंपटीशन। इस इंडस्ट्री में एक तो बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, बहुत इंपॉर्टेंट चीज है नॉन प्राइस कंपटीशन। इस इंडस्ट्री में एक तो बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, वो है नॉन प्राइस कंपटीशन। बहुत ध्यान से देखिएगा, इस इंडस्ट्री में क्या है, क्या बोलते हैं इसको? Non price competition. Very very important चीज है जो आप लोग को समझना पड़ेगा। एक बात बताइए, नॉर्मली क्या होता है ना, प्राइस कंपटीशन होता है। अगर एक जन ने रेट कम किया तो दूसरे ने, तीसरे ने, चौथे ने, पांचवे ने, छठे ने, सब कोई को रेट कम करना पड़ता है, अपना प्रोटेक्ट करने के लिए करना ही पड़ेगा। लेकिन इस इंडस्ट्री में ना बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ मैंने क्या लिखाया, नॉन प्राइस कंपटीशन। ये बहुत ही वाइटल वर्ड है जो आप लोग को बहुत ध्यान से समझना पड़ेगा। oligopoly का बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है नॉन प्राइस कंपटीशन। ये याद रखिएगा, ये जियो के पहले का बात है। जियो के बाद तो वॉर चालू हो गया, प्राइस वॉर। ये उसके पहले, जियो के पहले क्या था, सब कोई अमन और शांति से जी रहे थे। सबका 30 पैसा पर मिनट था, सबका 251 का रिचार्ज हुआ करता था, सबका 100 एसएमएस था, सबका एक तो स्टैंडर्ड था जो सब कोई जियो और जीनो दो था, सब एक ही रेट लगा के मस्त होके रह रहे थे। तो अभी जो हम आपको बता रहे हैं, ये अपने आप को मान लीजिए जियो के पहले क्या दुनिया याद करिएगा, ये जियो के बाद नहीं, जियो के बाद कंपटीशन प्राइस का हुआ है। जियो के पहले क्या कंपटीशन था, नॉन प्राइस। क्यों नॉन प्राइस था, याद करते हैं। एक तो कंपनी हुआ करता था टाटा डोकोमो। टाटा डोकोमो आया था से 7-8 साल 10 साल पहले, 7-8 साल पहले लीजिए, उसने एक तो रेवोल्यूशन लाया था। ध्यान से नोट करिएगा ये सब चीज। टाटा डोकोमो, टाटा डोकोमो रेवोल्यूशन लाया था। Thank you Ankita, आपने बहुत अच्छा, आपको अच्छा लगा मेरा ये class, thank you. Tata Docomo एक तो बहुत बड़ा रेवोल्यूशन लाया। क्या लाया टाटा डोकोमो ने रेवोल्यूशन? टाटा डोकोमो ने पहली बार लॉन्च किया 1 पैसा पर सेकेंड। क्या लॉन्च किया उसने? 1 पैसा पर सेकेंड लॉन्च किया। पूरा इंडस्ट्री हिल गया। पहले क्या था, 30 पैसा पर सेकेंड हुआ करता था, सॉरी 30 पैसा पर मिनट हुआ करता था। टाटा डोकोमो ने रेवोल्यूशन लाया 1 पैसा पर सेकेंड। सब कोई बोले टाटा तुम तो चोरी कर रहे हो यार, तुम, हम तो 30 पैसा पर सेकेंड ले रहे, पर मिनट ले रहे हो, तुम 1 पैसा पर सेकेंड लिए हो। 1 पैसा पर सेकेंड का मतलब क्या हो गया, 60 पैसा पर मिनट। तो तुम तो चोरी कर गए, तुम्हारा तो दाम ज्यादा है। लेकिन नहीं, टाटा का स्कीम, टाटा डोकोमो का आप लोगों को शायद पता नहीं होगा, Tata Docomo was a joint venture between Tata and Docomo. Docomo is a Japanese telecom company. और पता है आप लोग को ये डोकोमो नाम कैसे आया? अजीब अजीब बात है, ये शॉर्ट फॉर्म है doing communication over mobile, Docomo, doing communication over mobile. और इसको लेकर बहुत मस्ती वाला भी है, अगर आप लोग इसे जिंगल याद करोगे ना, इसका मैं जिंगल आप लोग को दिखाऊंगा जरूर एक बार। इसका जिंगल बहुत फेमस हुआ था डोकोमो का, हम लोग सारा दिन वही गाते थे उस टाइम। मैं सुनाऊंगा, पहले आप लोग को बता देता हूँ तो समझिएगा। वापस हम लोग बैक ऑन ट्रैक आते हैं। टाटा डोकोमो, डोकोमो Is a short form of doing communication over mobile. It was a Japanese company. और टाटा डोकोमो ने आके धूम मचाया। उसने बोला 1 पैसा पर सेकेंड। उस टाइम चलता था 60 पैसा पर मिनट। डिफरेंस क्या है? वो बोला कि नहीं, सॉरी, उसका पहले चलता था 30 पैसा या 40 पैसा और इसका हो गया 60 पैसा पर सेकेंड। उसने बोला नहीं, क्या होता है, आप 3 सेकेंड बात किए तो भी आपका 30 पैसा लग गया, आपने 5 सेकेंड बात किया तो भी आपका 30 पैसा लग गया, अगर आपने 1 मिनट 1 सेकेंड बात किया तो आपका 60 पैसा लग गया। लेकिन वो बोलता है मैं आपके लिए, आपने जितना बात करोगे उतना पर सेकेंड का, आपने 4 सेकेंड बात किया तो आपके 4 पैसे ही लगेंगे। क्यों आपको ज्यादा देने का दरकार है? उसने रेवोल्यूशन ला दिया। चलिए मैं आपको एक सिंपल है, उसने रेवोल्यूशन ला दिया। 60 पैसा, 60 पैसा पर सेकेंड, सपोज एयरटेल, वोडाफोन, आइडिया, आरकॉम, उस टाइम आरकॉम हुआ करता था, बीएसएनएल हुआ करता, यूनिकॉर्न हुआ करता था, ये सब था। 60 पैसा, इसने लगा 1 पैसा पर सेकेंड। सबको बोले एक ही बात है, एक ही बात नहीं है। अगर आप 61 सेकेंड बात करोगे तो 61 पैसा लगेगा। यहाँ पे अगर आप 61 मिनट सेकेंड बात करोगे तो आपका एक रुपया बीस पैसा लग देगा। आपको पता है टाटा डोकोमो ने आके रेवोल्यूशन ला दिया। टाटा डोकोमो जिस दिन ये रेवोल्यूशन लाया, क्या एयरटेल, वोडाफोन, आइडिया, आरकॉम उस टाइम जितने थे, आप सुनिएगा, क्या टाटा डोकोमो का नाम हुआ? हाँ। क्या उसको पैसा आया? नहीं आया उसको पैसा। कैसे नहीं आया पैसा? क्यों नहीं आया पैसा? क्योंकि जब इसने रेट कम किया ना, तो एयरटेल, वोडाफोन, आइडिया, ये सबने अपने अपने रेट क्या किए, कम कर दिए। टाटा डोकोमो बोला मैंने इतना भयंकर स्कीम लॉन्च किया, लेकिन दूसरा दिन ही सब कोई ने वो सेम स्कीम लॉन्च कर दिया। ग्रुप बिहेवियर, इंटरडिपेंडेंस का बहुत बेहतरीन एग्जाम्पल है ये। तो टाटा डोकोमो इतना बड़ा स्कीम ला के भी फेल हो गया, वो बंद हो गया कंपनी, वो प्रॉफिट नहीं कर पाया। क्योंकि इस मार्केट में क्या है, ये है, क्या है, नॉन प्राइस कंपटीशन। एनी, लिख लीजिए, any action taken by one will be, will be retaliated. Same चीज है, any action taken by one will be retaliated by the others to protect the market share. इस मार्केट में प्राइस कंपटीशन नहीं है, इस मार्केट में प्राइस कंपटीशन है कि नहीं है? एक सेकेंड, इस मार्केट में प्राइस कंपटीशन है कि नहीं है? इस मार्केट में प्राइस कंपटीशन नहीं है। तो कौन सा कंपटीशन है इसके अंदर? यहाँ पे उन लोग लड़ाई नहीं करते हैं। लड़ाई लड़ाई माफ करो, गांधी जी को याद करो। इन लोग प्राइस वॉर में लड़ते थे क्या? ये पुराना जियो के पहले का बात है। जियो के पहले इन लोग लड़ाई झगड़ा नहीं करते थे। जियो के बाद लड़ाई झगड़ा चालू हुआ, नहीं तो अमन और शांति से रहते थे। यहाँ पे क्या था? नॉन प्राइस कंपटीशन था। Because any action taken by one will be retaliated by the others to protect their market share. तो सबको ही बोले, अगर सबका 251 का रिचार्ज है, 251 का रिचार्ज है, अगर एक जन ने 151 कर दिया तो इसको भी 151 करना पड़ेगा, इसको भी 151, इसको भी 151। फायदा क्या हुआ? अगर ये 51 कर दिया, इसको भी 51, इसको भी 51, इसको भी 51, जब रेट को कम करके ही जीना है तो इससे अच्छा तो यार 251 ही रहने दो, कोई फायदा ही नहीं हुआ। मेरे अगर हम रेट कम करके मेरे को कॉम्पिटेटिव, मेरे के पास आदमी लोग आए तब तो कोई फायदा है, कोई आता ही नहीं है मेरे पास, सब कोई का। अगर टाटा ने रेट कम किया तो क्या Vodafone, Idea, Airtel, RCom, BSNL के आदमी लोग नंबर पोर्टेबिलिटी कराए क्या? नहीं कराए, दरकार ही नहीं पड़ा, सबने वही सबने सेम स्कीम लॉन्च कर दिया। तो अगर सबको ही सेम स्कीम ही लॉन्च करेंगे तो टाटा वाला बोला मेरा तो स्कीम लॉन्च करना ही बेकार हो गया। इसीलिए यहाँ पे लड़ाई नहीं करते हैं। यहाँ पे क्या वॉर है? नॉन प्राइस कंपटीशन है। क्यों नहीं करते हैं non price competition? Because any action taken by one will be retaliated by the others. तो यहाँ पे इन लोग प्राइस वॉर पे, do they indulge in price war? Normally they do not indulge in price war. तो कंपटीशन किसको बेस्ड है? कंपटीशन तो नॉर्मली होता है प्राइस को लेके, प्राइस को लेके तो है ही नहीं। यहाँ पे कंपटीशन है on the basis of advertisement. आए दिन एडवर्टीजमेंट, एक फ्रेंड जरूरी होता है। क्या क्या लॉन्च होता था पहले, हर एक फ्रेंड जरूरी होता है। जो जो आ जाता है, कभी जो जो आ जाता है वोडाफोन का, कभी वो कर ले दुनिया मुट्ठी में आ जाता है, दे दनादन आ जाता है। यहाँ पे हम लोग को कैसे लुभाते हैं उन लोग? तो competition is based on advertisement. नया नया ऐड देके, नया नया ऐड देके हम लोग को लाते हैं कि यार खरीदो, अरे यार हर एक फ्रेंड ज़रूरी होता है। जोजो का ऐड वोडाफोन का कितना फेमस होता था। अब हम लोग इसके बारे में बात करेंगे, अभी उनका बैंड हालत इतना खराब हो गया, आईपीएल में हमेशा लोग जोजो का नया लाते थे, अब नहीं लाते हम लोग। तो competition is based on advertisement and, और एक तो बहुत इंपॉर्टेंट है, आफ्टर सेल्स सर्विस।
या customer care, customer care, after sale service या कस्टमर केयर। सब कोई बोलते हैं मेरा सर्विस अच्छा है, मेरा नेटवर्क अच्छा है, मेरा सब जगह पकड़ता है, मेरा कस्टमर केयर बहुत अच्छा है, कहीं भी दिक्कत हो आपको सब जगह रिचार्ज करने को मिलता है, आपको कहीं जाने का दरकार ही नहीं है, सिम चेंज कराना आ जाइए, सिम में प्रॉब्लम हो हम लोग का सर्विस स्टेशन है। तो नॉन प्राइस कंपटीशन का मतलब हो गया the competition is not based on price because any action taken by one will be retaliated by the others to protect the market share. So there is no price war. ये जियो के पहले का बात है। So competition is based on what? Advertisement and after sale service और कस्टमर केयर। Oligopoly का मतलब फ्यू सेलर्स, 10 से 15, interdependence, barriers to entry, group behaviour और नॉन प्राइस कंपटीशन। ये आज हम लोग oligopoly का आज पहला क्लास किए, नेक्स्ट क्लास होगा, डोंट मिस दैट। उसके अंदर हम लोग पूरा चीज समझाएँगे, पूरा चीज देखेंगे जियो के बाद क्या क्या हुआ और कैसे हुआ। बहुत इंपॉर्टेंट बहुत चीज जो हम लोग के प्राइस वॉर, अगर मैं आप लोग को दिखाऊँगा, देखिए प्राइस वॉर इंडल्जिंग इन, जैसे ही जियो आया प्राइस वॉर में सब लग गए। Price war, price war after Jio, price war after क्या, जियो के बाद आफ्टर जियो चालू हो गया। ये नॉर्मली नहीं होता है। Oligopoly का हम लोग बहुत फॉर्चुनेट है कि हम लोग के सामने इतना बड़ा केस स्टडी है। हच वाला डॉग, राइट, वो हच वाला डॉग जो होता था कि जो हर जगह ट्रैक। आप लोग सबको अगर हो सके तो मेरे को अच्छा अच्छा ऐड निकाल के दिखाइए, भेजिएगा कि हम लोग नेक्स्ट क्लास में दिखाएँगे। वो कुत्ता था हच वाला, वो जो पीछे पीछे the network tracks you everywhere. Reliance Jio has begun a price war. ये जो जियो का हिस्ट्री से आया, इतना इंपॉर्टेंट हम लोग के सामने केस स्टडी है जो आज तक कभी नहीं होता है। तो एज I said, आप लोग unacademy अपने सारे फ्रेंड लोग को बुला सकते हैं, टोटली फ्री ऑफ कॉस्ट है। इसमें बहुत अद्भुत अद्भुत चीज दिखाया जाएगा आप लोग को। Do not miss this thing, क्योंकि मैंने आप लोग को बताया, देखिए ये साल है सर्वाइव करने का, नेक्स्ट ईयर इज रिवाइव और फिर है thrive. Survive, revive and thrive should be our motto. And अगर हम लोग इस सर्वाइव के टाइम पे नॉलेज भर लेंगे अपने आप, तो कर ले दुनिया मुट्ठी में, दे दनादन हो जाएगा। तो एकदम चिंता मत करिए, and let's keep track of it next class पे। तो आज यही छोड़ते हैं, एंड नेक्स्ट क्लास के लिए हम जैसे, जैसे मैंने कहा, मेरे को जरूर इन्फॉर्म करिएगा। एड जिंगल, टाटा डोकोमो का जिंगल निकाल के रखिएगा, हम लोग डिस्कस करेंगे। ओके, गुड नाइट, शबा खैर, टेक केयर।